Find two numbers whose sum is twenty seven and product is one hundred and eighty two. हमें दो नंबर फाइंड आउट करने हैं जिनका सम जो है, जिनको ऐड करें तो ट्वेंटी सेवन मिले और जिनको मल्टीप्लाई करें आपस में तो वन हंड्रेड एटी टू मिले। तो बड़ा सिंपल सा है, आप पहले तो एज्यूम कर लो, let x and y be the two numbers, ठीक है। तो ये मैंने कोई दो नंबर जो हैं वो एज्यूम कर लिए x और y। तो मुझे पता नहीं है नंबर क्या है, तो जो मुझे ना पता हो उनको मैं x और y variable ले लेता हूँ, ठीक है। नाउ अब हमें कंडीशन क्या गिवन है कि इन दोनों का सम यानी कि x plus Y कितना है, वो है ट्वेंटी सेवन, ठीक है। इसको हम बोलते थे इक्वेशन नंबर वन। दूसरा x into Y दोनों का प्रोडक्ट वो कितना गिवन है, वन हंड्रेड एटी टू, इसको मैं बोल देता हूँ इक्वेशन नंबर टू। अब मुझे इन दोनों नंबर्स को फाइंड आउट करना है। देखो नंबर्स को फाइंड आउट करने के लिए क्या है कि अब ये इक्वेशन x और y की फॉर्म में है, दो वेरिएबल्स, ये भी x और y दो वेरिएबल्स, तो मुझे इनमें से किसी ना किसी एक इक्वेशन को सिर्फ और सिर्फ एक ही वेरिएबल में लेके आना है और वहाँ से फिर मैं उसको सॉल्व करूँगा तो मुझे आंसर मिल जाएगा। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, ये जो मेरी पहली इक्वेशन है इसमें मैं y को लिख सकता हूँ, this implies y is equal to twenty seven minus x, right. X को उधर ले जाऊँ तो y in terms of x आ गया। अब y की ये वैल्यू मैं पुट कर देता हूँ, put value of y in equation two. तो इस इक्वेशन में से मैंने y की वैल्यू निकाली और इस इक्वेशन में मैं इसको पुट कर देता हूँ। तो यहाँ से है क्या मेरे पास, x y is equal to one hundred and eighty two, ये इक्वेशन है, which implies x y की जगह अब मैं ये डाल देता हूँ तो ये हो जाएगा twenty seven minus x is equal to one hundred and eighty two, which implies इसको खोलो twenty seven x minus x square is equal to one hundred and eighty two, which implies twenty seven x minus x square, इसको भी उधर ले जाओ, minus one eighty two is equal to zero. अब चाहे आप इस इक्वेशन को ऐसे ही रहने दो, चाहे आप इसको दोनों साइड माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कहने का मतलब क्या है कि मैं एक्चुअली इसका जो कॉफिशिएंट है उसको पॉजिटिव कर रहा हूँ, ज़रूरी नहीं होता लेकिन आप कर सकते हो, ठीक है। रूट्स में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आंसर में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आंसर सेम रहेगा। तो इस इक्वेशन को दोनों साइड माइनस वन से मल्टीप्लाई करूँ तो ये कितना आ जाएगा, पहले चलो मैं ऐसे ही कर देता हूँ, माइनस ट्वेंटी सेवन एक्स, ठीक है, plus x square plus one hundred and eighty two is equal to zero, which implies, अब एक्स स्क्वायर की टर्म पहले लिख लेते हैं, x square minus twenty seven x plus one hundred and eighty two is equal to zero. अब ये मेरे पास आ गई Quadratic equation, और इस Quadratic equation को अब मैं by splitting the middle term मैं इसके फैक्टर्स बनाऊंगा और वहाँ से मैं इसके रूट्स निकाल लूँगा, ठीक है। तो वो x की वैल्यू हमारा आंसर हो सकती है, वो हम चेक करेंगे। तो इस इक्वेशन को ये मैंने यहाँ पे दोबारा लिख लिया, ठीक है। अब यहाँ पे इस इक्वेशन में a क्या है मेरे पास, एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट वन, b कितना है माइनस ट्वेंटी सेवन और c कितना है मेरे पास वन हंड्रेड एटी टू।
अब मुझे b minus twenty seven, b को दो पार्ट्स में स्प्लिट करना है कि उन दोनों का प्रोडक्ट जो है वो a और c यानी कि one into one hundred and eighty two which is equal to one eighty two इसके बराबर आए। तो माइनस ट्वेंटी सेवन को दो पार्ट्स में स्प्लिट करना है। देखो ऐसे क्वेश्चंस में थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है डायरेक्टली सॉल्व करना, तो उसके लिए मैंने आपको ये रिकमेंड किया है कि ये जो नंबर है one hundred and eighty two, one hundred and eighty two इसकी आप पहले प्राइम फैक्टराइजेशन कर लो, ठीक है। तो ये टू पे जाएगा, ये हो गया नाइन वन, फिर ये कितने पे जाता है, ये सेवन पे जाएगा और ये आ जाएगा थर्टीन, और उसके बाद ये जाएगा ही नहीं तो थर्टीन पे ही जाएगा क्योंकि प्राइम नंबर है वन। तो इसके प्राइम फैक्टराइजेशन हो गई टू सेवन एंड थर्टीन, तो two into seven and thirty तो वन एटी टू मुझे देगा। अब इन्हीं के ही परमुटेशन कॉम्बिनेशन से मैं ट्वेंटी सेवन निकालने की कोशिश करता हूँ। कैसे? अब अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई करूँ टू इंटू सेवन तो क्या मिलता है फोर्टीन, और थर्टीन को अलग रख लो तो ये हो गया थर्टीन। तो फोर्टीन प्लस थर्टीन मुझे कितना देता है ट्वेंटी सेवन, ठीक है। यही नंबर मुझे चाहिए लेकिन नेगेटिव में, तो इसका मतलब अगर मैं माइनस फोर्टीन और माइनस थर्टीन ले लूँ तो इन दोनों को ऐड करने पे मुझे कितना मिलता है माइनस ट्वेंटी सेवन, ठीक है। और इन दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा one hundred and eighty two, right. तो इसका मतलब इसको मैं माइनस फोर्टीन और माइनस थर्टीन इन दो नंबर्स में स्प्लिट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया हमारा by splitting the middle term. तो अब इस इक्वेशन को मैं लिखूंगा एक्स स्क्वायर और मिडल टर्म को मैं इसमें स्प्लिट मारूंगा minus fourteen x minus thirteen x plus one hundred and eighty two is equal to zero. यहाँ मैं एक लाइन लगा देता हूँ, ठीक है, which implies अब इन दोनों टर्म्स में क्या कॉमन है, सिर्फ x, तो मैं x बाहर निकाल लेता हूँ, अंदर बच गया x minus fourteen. इन दोनों में क्या कॉमन है माइनस थर्टीन। अल्टीमेट एम क्या है मेरा कि अंदर x minus fourteen ही बचना चाहिए, तो इसको जब माइनस थर्टीन कॉमन निकालोगे तो अंदर x minus fourteen ही बचेगा, आप इसको चेक करके देख लेना, ठीक है। अब ये जो मेरे पास आ गए एक टर्म ये और एक टर्म ये, इन दोनों में x minus fourteen common है, तो x minus fourteen मैंने बाहर निकाल लिया, तो यहाँ से मेरे पास बचा सिर्फ x और यहाँ से बचा minus thirteen is equal to zero. तो अब फिर से वही वाली बात, a into B अगर ज़ीरो हो, इन दो नंबर्स का प्रोडक्ट अगर ज़ीरो हो तो या तो a को ज़ीरो होना पड़ेगा या फिर b को ज़ीरो होना पड़ेगा, एक नंबर कम से कम ज़ीरो होगा तभी ये ज़ीरो होंगे, ठीक है। तो फिर यहाँ से मेरे पास क्या आ गया, either x minus fourteen is equal to zero और x minus thirteen is equal to zero. या तो ये फैक्टर ये ज़ीरो होगा या फिर ये फैक्टर ये ज़ीरो होगा, ठीक है। तो यहाँ से x मेरा कितना आ गया फोर्टीन और यहाँ से x मेरा कितना आ गया थर्टीन। तो इसके अकॉर्डिंगली दो नंबर ऐसे हैं, एक फोर्टीन और एक थर्टीन, ठीक है। ये दो नंबर्स हो सकते हैं जो x है। अब देखो हमने जो दो नंबर एज्यूम किए थे वो थे x और y, और x plus Y था ट्वेंटी सेवन, तो इसका मतलब y तो अभी मुझे निकालना बाकी है। X की वो मुझे दो पॉसिबिलिटीज़ दे रहा है कि यहाँ फोर्टीन हो सकता है या थर्टीन। अब मुझे ये भी पता है also x plus y is equal to twenty seven which implies y कितना है ट्वेंटी सेवन माइनस एक्स, ठीक है। तो अब अगर x को मैं फोर्टीन डालूं, this implies x को अगर मैं फोर्टीन डालूं तो y कितना आ जाएगा इस केस में twenty seven minus fourteen which is equal to thirteen, ठीक है। और इस केस में अगर x को मैं थर्टीन डालूं तो y कितना आ जाएगा twenty seven minus thirteen which is equal to fourteen. तो अगर x को मैं फोर्टीन कंसिडर करता हूँ तो y मेरा कितना आता है थर्टीन, और अगर x को मैं थर्टीन ले लेता हूँ तो y कितना आता है मेरा फोर्टीन। तो अल्टीमेटली देखोगे तो पेयर सेम ही बन रहा है। तो इसका मतलब जो दो नंबर्स हैं जो दो नंबर्स हैं जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं वो क्या है, fourteen and thirteen, and that's your answer. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.